हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको tb को लेकर के ऐसी बातें बताऊंगा जो कि समाज में बहुत बड़ी भ्रांतियां हैं और सच्चाई क्या है वो भी साथ में बताऊंगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि tb के बारे में कुछ मैं आपको ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो अभी तक आपको नहीं पता होंगी और किसी को भी नहीं पता होंगी, और साथ-साथ कंपेयर भी मैं करूंगा और कंपैरिजन के थ्रू मैं आपको tb भी पूरा बता दूंगा। ठीक है, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। पहली भ्रांति tb को लेकर के है कि tb एक जेनेटिक डिजीज़ है, जैसे पेरेंट्स से बच्चों में फैल जाती है, फैमिली में रन करती है, जबकि ऐसा नहीं है। tb एक इन्फेक्टिव डिजीज़ है जो कि खांसने से, छींकने से या थूकने से ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट हो जाती है। अगर पर्सन की इम्यूनिटी वीक है और tb का बैक्टीरिया एक से दूसरे में चला गया है, उन्होंने इनहेल कर लिया है, तो tb होने की संभावना रहती है। अदरवाइज tb जेनेटिक बीमारी नहीं होती है। दूसरा जो मिथ है सबसे बड़ा हमारी कम्युनिटी में वो ये है कि all TB spread person to person, जितनी भी tb होती है वो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट हो जाती है, जबकि ऐसा नहीं है। जो हमारी एक्स्ट्रा पल्मोनरी tb होती है, यानी कि लंग्स के जो बाहर की tb होती है, वो ज़्यादातर केसेस में पर्सन टू पर्सन ट्रांसमिट नहीं होती है। There are also other routes of transmission of TB. तो जो लंग tb होती है, जिसे हम पल्मोनरी tb बोलते हैं, वो पर्सन टू पर्सन ट्रांसमिट होती है, और ज़्यादातर जो एक्स्ट्रा पल्मोनरी tb होती हैं वो पर्सन टू पर्सन ट्रांसमिट नहीं होती हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा मिथ है कि सारी TB person to person transmit होती है। अगला मिथ है कि अगर आपने tb का बैक्टीरिया अपने अंदर ले लिया तो आपको tb हो जाएगी, जबकि ऐसा नहीं है। हमारी कम्युनिटी में tb का बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा संख्या में, क्वांटिटी में होता है, हम उसको आए दिन अपने अंदर लेते रहते हैं किसी दूसरे पर्सन के थ्रू। तो ऐसा नहीं है कि हमने अपने अंदर ले लिया तो tb हो ही जाएगी। tb होने की संभावना तभी है जब आपकी बॉडी की इम्यूनिटी वीक है, आपका शरीर कमज़ोर है, आप, अ, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, या आप कैंसर की दवाइयाँ, स्टेरॉइड की दवाइयाँ हैं पे ले रहे हैं, या फिर आपकी उम्र बहुत ज़्यादा है और किसी कारण की वजह से आपकी इम्यूनिटी कम है, तभी tb का बैक्टीरिया आपको, अ, tb डिजीज़ कर पाएगा। अदरवाइज़ वो लेटेंट tb के फॉर्म में आपके शरीर में ही रह जाता है। अगला मिथ है कि ऑल tb, जितनी भी tb होती है वो गरीब लोगों में होती है, ये गरीब लोगों की बीमारी है, ठीक है, पुअर पॉपुलेशन की बीमारी है, जबकि ऐसा नहीं है। ये रिच पॉपुलेशन में, अपर मिडिल क्लास में, मिडिल क्लास में, सभी में होती है। ज़्यादातर जो लंग्स की tb होती है, जो खांसने, छींकने से या थूकने से फैलती है, वो हमारी डेंसली पॉपुलेटेड जगह पर होती है, जो पुअर लोगों की कम्युनिटी होती है, स्लम्स होते हैं, क्योंकि उनमें एक एक रूम में कई कई लोग रहते हैं, प्रॉपर हाइजीनिक कंडीशंस नहीं होती। लेकिन जो एक्स्ट्रा पल्मोनरी tb होती है वो किसी को भी हो सकती है, अमीरों को भी हो सकती है, गरीबों को भी हो सकती है, और पल्मोनरी tb जो लंग्स की tb होती है वो भी अमीरों को हो सकती है। अगला मिथ है कि जो बीसीजी वैक्सीन है वो tb को होने से बचाएगी, ये ऐसा 100% श्योरिटी होती है, जबकि ऐसा नहीं है। बीसीजी वैक्सीनेशन का असर जो होता है, जैसे वो जन्म पे लगती है कंधे पे, उसका 10 से 12 साल ही वो बॉडी को इम्यूनिटी प्रदान करती है। वो भी सीरियस बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो tb के होते हैं उसके अगेंस्ट में, या जो ब्रेन का tb होता है ट्यूबरकुलर मेनिंजाइटिस उसके लिए होती है। लेकिन इसकी जो इम्यूनिटी होती है वो 10 से 12 साल में फेड हो जाती है, तो जो बीसीजी वैक्सीन का असर है वो ख़त्म हो जाता है। तो अगर ऐसा पर्सन tb के बैक्टीरिया के कांटेक्ट में आते हैं आगे चल करके बड़े होकर के और उनकी बॉडी की इम्यूनिटी कम होती है तो उनको tb हो सकती है। अगला बहुत बड़ा मिथ है कि जितने भी एचआईवी के पेशेंट होते हैं उनमें tb हो जाती है, जबकि ऐसा नहीं है। ज़्यादातर एचआईवी के पेशेंट क्योंकि उनकी इम्यूनिटी वीक होती है, ठीक है, वो वीक होते हैं, दुर्बल होते हैं, कमज़ोर होते हैं, बॉडी में प्रॉपर रिजर्व नहीं होता, फूड इनटेक उनका कम होता है, अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन, बाहर से दूसरे इन्फेक्शन लगने का खतरा ज़्यादा रहता है, tb होने का खतरा ज़्यादा रहता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जितने भी एचआईवी के पेशेंट हैं उनको सबको tb होगी। अगला मिथ है कि जितनी भी tb की होती है हर प्रकार की, ठीक है, उसका छः महीने का इलाज होता है, जबकि ऐसा नहीं है। जो पल्मोनरी tb होती है, लंग की tb, उसका छः महीने का इलाज होता है। जो एक्स्ट्रा पल्मोनरी tb होती है, जो लंग के बाहर की tb होती है, जैसे कि इंटेस्टीन, आंतों की या एब्डोमिनल tb होती है, उसमें नौ महीने का कोर्स चलता है, ठीक है। बोन और जॉइंट की या फिर स्पाइन की tb होती है, उसमें बारह से अट्ठारह महीने का इलाज चलता है। tb प्लूरेसी होती है, लंग के बाहर जो झिल्ली होती है, उसमें छः से आठ महीने तक दवाइयाँ दी जाती हैं। तो जो एक्स्ट्रा पल्मोनरी tb का कोर्स होता है वो लंबा होता है और पल्मोनरी tb का कोर्स छः महीने तक होता है। एक लास्ट में मैं बता देता हूँ कि एक ये बहुत बड़ा मिथ है कि tb की जितनी भी दवाइयाँ होती हैं उनके बहुत साइड इफ़ेक्ट होते हैं, लिवर किडनी ख़राब कर देती हैं tb की दवाइयाँ, जबकि ऐसा नहीं है, ठीक है। जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो बहुत कम लोगों में होते हैं और जो ज़्यादातर लोग हैं tb की दवाई को अच्छे से टॉलरेट कर लेते हैं, तो जो दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो बहुत रेयरली ही देखे जाते हैं। लास्ट मिथ मैं आपको बता देता हूँ, ये कम्युनिटी में मिथ है कि अगर एक बार आपको tb हो गई और आपने दवाई ले ली तो आपको दोबारा tb नहीं होगी, जबकि रियलिटी ये है कि एक बार अगर आपने tb की दवाई ले ली है तो बाकी लोगों की तुलना में आपको दोबारा tb होने का खतरा ज़्यादा रहेगा। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको काफ़ी डिटेल में बताया कि tb में, ट्यूबरकुलोसिस में क्या-क्या myths हैं और उसकी रियलिटी क्या है। मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपने पसंद किया है तो उसको शेयर भी कीजिए। हम इस तरीके के वीडियो आगे भी लेकर के आते रहेंगे। धन्यवाद।